नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब लोग। साथियों, यूजुअली देखा गया है कि जब भी आप 138 NI Act के तहत मामला दर्ज कराते हो तो वहां विपक्षी पक्षकार एसपी या आईजी के पास जाकर कंप्लेंट दर्ज करवाता है कि ये फला फला व्यक्ति मेरे चेक का दुरुपयोग कर चुका है, ये मुझे डरा रहा है, धमका रहा है, अब मेरे पास आत्महत्या के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा है, अगर मैं आत्महत्या कर लेता हूँ तो ये व्यक्ति जो है वो जिम्मेवार होगा। जिस कारण डर के मारे अधिकांश लोग तो 138 NI Act का केस ही विड्रॉ कर लेते हैं। पर अब डरने की जरूरत नहीं है, एक रामबाण औषधि आपके हाथ में Gujarat High Court ने दे दी है। सबसे पहले मामला शॉर्ट में समझना होगा। साथियों, एक बंदे के द्वारा 138 का जो है मामला दर्ज किया गया, विपक्षी पक्षकार ने आत्महत्या कमिट कर ली और 306 IPC व अन्य धाराओं में जो है मामला दर्ज हुआ, जिसके तहत उस व्यक्ति को जो है अरेस्ट किया गया और अल्टीमेटली जो है कोर्ट में पेश किया गया। उसके वकील ने क्या-क्या तर्क दिए यह हमें समझना होगा कि इसके दाव पेच क्या थे। उसका कहना है कि हमें रॉन्गली जो है इन्वॉल्व किया गया है ऑफेंस के अंदर। दूसरी बात, एफआईआर में जो है वो डिले है। तीसरी बात, 174 सीआरपीसी की एक होती है इंक्वेस्ट, इनिशियल इंक्वायरी जो होती है, वहां पर ऐसी कोई सर्कमस्टेंसेस नहीं थी, बाद में हमें सब्सिक्वेंटली जो है इम्प्लीकेट किया गया है। 306 IPC के तहत मामला बनना नहीं पाया जाता है, कोई अमेंडमेंट जो है पिक्चर में नहीं है, अबेटमेंट मीन्स उकसाना पिक्चर में नहीं है। हमारा कस्टोडियल इंटरोगेशन जो है हो चुका है, अब कोई बात जो है वो शेष नहीं है, अब फर्दर डिटेंशन की जो है कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, जिस कारण हमें जो है वो bail दी जाए। उसके बाद जो है Additional Sessions Judge ने नहीं मानी और bail को जो है खारिज कर दिया, जिस कारण वो High Court गया। वहां पर स्टेट ने जो है इस bail application का जो है अपोज किया। अब जज साहब ने सारी सर्कमस्टेंसेस को देखा जो मैं आपको अर्ज कर रहा हूं। उन्होंने क्या लिखा, It appears that complaint under section 138 of the NI Act was filed by the appellant, जो कि इस केस में मुलजिम है, before the court of judicial magistrate against the deceased, जो कि मर गया है, और उसके द्वारा केस रजिस्टर्ड किया गया और उसको जो है नोटिस जारी किए गए। और ये बात, ये ऑर्डर है 5 मार्च 2019 का। अब उसके बाद जो है कार्रवाई जब जानकारी में आई तो उसका सेटलमेंट कर लो, जब सेटलमेंट के लिए वो राजी नहीं हुआ तो अल्टीमेटली suicide जो है उसे कमिट कर ली। अब साथियों, कोर्ट का ये कहना है कि अबेटमेंट या आत्महत्या के लिए उकसाने के मामले में इंटेंशन जो है वो जरूरी है, जिस कारण से अ, अ, परिवादी के द्वारा या डिकीज के द्वारा जो है आत्महत्या कर ली गई। अगर कोई मेंसरिया नहीं है तो वहां पर ऑफेंस जो है कमिट हुआ हो ऐसा नहीं मान सकते। दूसरी बात, इसका एक्टिव रोल क्या था उसको उकसाने में, ये भी जो है क्लियर होना चाहिए। अगर वो नहीं है तो वहां पर इस तरह के ऑफेंस में अक्यूज को इम्प्लीकेट नहीं किया जा सकता। तो अल्टीमेटली सब सर्कमस्टेंसेस को देखते हुए कोर्ट ने जो है अक्यूज को bail दे दी। तो साथियों, कुल मिला के एक समझने की बात यह है कि जब भी हम 138 का मामला दर्ज करते हैं तो वहां पर जो अक्यूज्ड है वो हमको डराता है, धमकाता है कि भैया मैं तुम्हारे खिलाफ केस कर दूंगा, मैं आत्महत्या कर लूंगा, मैं ये कर लूंगा, वो कर लूंगा, उसको जो करना करे।
आपको फ़ोन से कोई बात नहीं करनी है, नंबर वन। ऐसी कोई धमकी नहीं देनी है कि जिससे उसको कोई प्रोवोकेशन हो, आपको बात ही नहीं करनी है, काम खत्म, कुल मिला के बात ही है। अगर आप बात नहीं कर रहे हैं, सिंपल अपने लीगल प्रोसीडिंग्स कर रहे हैं, उसको नोटिस दे रहे हैं और उसके बाद वो आत्महत्या कर लेता है, तो वहाँ पर आपकी जवाबदारी नहीं होगी और ईजिली वहाँ आपको bail भी मिल जाएगी और केस दर्ज हुआ भी है तो वो भी जो है रद्द हो जाएगा। तो साथियों ये है इंपॉर्टेंट लीगल जानकारी। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें ताकि कई लोगों का जो है इससे भला हो सके। साथियों मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।